हमारे शीर्ष नेतृत्व के अधीन जो है हर लोकसभा जो हमारी कॉन्स्टिट्यूएंसी है उसका दौरा कर रही है और प्रत्येक कार्यकर्ता से, पदाधिकारियों से मुलाकात कर रहे हैं, उनसे राय मशवरा कर रहे हैं, कहाँ किस कैंडिडेट को फील्ड करना चाहिए, कहाँ क्या समीकरण बैठेगा, कौन जिताऊ कैंडिडेट होगा, कैसे ज़्यादा सीटों पर हमारी पार्टी जीत पाए, उसको लेकर के निरंतर जो है आदरणीय दुष्यंत जी भी, आदरणीय सरदार निशान सिंह जी भी, कुछ जगहों पर हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष भी कार्यकर्ताओं से चर्चा निरंतर कर रहे हैं और बहुत जल्द पार्टी ये फैसला लेगी कि पार्टी कितनी सीटों पर कैसे किस स्थिति में चुनाव लड़ेगी। ऐसा है, हमारा बीजेपी के साथ 20% की हिस्सेदारी का एक फॉर्मूला तय हुआ था, सरकार में भी और उसके साथ-साथ चुनावी उसमें भी। बीजेपी से जब अब ये पीछे बातचीत हुई तो उसके अंदर बात दो सीटों की नहीं थी, बात एक ऐसे फॉर्मूले पर भी लाने की थी जिसमें अगर जेजेपी कोई सीट ना कंटेस्ट करे मगर बीजेपी का किया हुआ वादा भी बीजेपी अगर पूरा कर दे, मगर उन बातों पर आगे नहीं बढ़ा जा सका, वो बातें सिरे नहीं चढ़ी और गठबंधन टूटा। उसके पश्चात अब दोनों पार्टियां अलग हो चुकी हैं, हम विपक्ष में हैं, विपक्ष में भूमिका निभा रहे हैं। वो बात अलग थी, आज की बात अलग है। अब हम 10 सीटों पर अपनी पूरी तैयारी से चुनाव लड़ेंगे। तो ये तो सवाल ही नहीं उठता कि परिवार का मेंबर नहीं, हम तो 10 सीटों पर ही परिवार का मेंबर लड़ेंगे। हमारे परिवार का हरियाणा का सदस्य हमारा परिवार का मेंबर है, चौधरी देवीलाल के परिवार का मेंबर है, ये प्रदेश हमारा प्रदेश है और इस प्रदेश के हक और हुकूक की लड़ाई पार्लियामेंट में हमारे प्रतिनिधि लड़ेंगे, पहले भी लड़ते आए हैं, आगे भी लड़ेंगे। नहीं, उनका भविष्य तो पहले भी नहीं था और अब भी नहीं है। दिल्ली के अंदर ड्राइंग रूम की पॉलिटिक्स कर करके और बातें करते थे, जमीन पर कोई संघर्ष नहीं। वो तो ये कहते थे उनके बेटे तो कि मैं तो आईएएस की नौकरी छोड़ के आया हूँ, मेरे पे जनता का क्या एहसान है। तो अब जनता आईना दिखा देगी। मेरा कोई चुनाव लड़ने का मन नहीं, मैं तो पार्टी के लिए काम करना चाहता हूँ, पहले भी करता आया हूँ, आगे भी करना चाहता हूँ। तो लोकसभा की राजनीति को हरियाणा में बदलने वाले एक मील का पत्थर है। दुष्यंत चौटाला ने यह दिखाया कि एमपी बनकर के क्या किया जा सकता है। पिछली पंक्ति में बैठकर सिर्फ जी हजूरी नहीं, अपने हरियाणा की आवाज को कैसे बुलंद किया जा सकता है। दुष्यंत जैसा एमपी ना तो पिछले 50-60 सालों में हरियाणा को मिला है और आज की परिस्थिति में अगर देखें तो उन जैसा दूसरा कोई है नहीं। और उन्होंने उप मुख्यमंत्री पद के भी मायने ठीक इसी प्रकार बदलने का काम किया है। दुष्यंत के काम को हरियाणा की जनता सलाम करती है, उन्हें याद करती है और आगे भी उन्हें और मजबूती से मौका देना चाहती है। वो एमपी के रूप में हो, मुख्यमंत्री के रूप में हो, किस रूप में हो, ये भविष्य के कर्म है। तो ये है कि जो भी कैंडिडेट हैं वो लोग, जैसे कुछ लोग ऐसे हैं जो लोगों का मन था उनको रिजेक्ट करने का, मगर उनको दोबारा टिकट मिली है। मेरे हिसाब से उनका जीत पाना इस स्थिति में मुश्किल है। भाई अगर बची हुई चार सीटों में देखेंगे किसके कैंडिडेट उतारेंगे, अभी तो कोई ज़्यादा अच्छी स्थिति नहीं। भाई अभी मैं इसके बारे में क्या कह सकता हूं, बट जो कैंडिडेट दिख रहे हैं वो लोग बार बार उनको आजमा करके वो लोगों के मन से उतर चुके हैं, तो इसलिए मैं नहीं मानता कि कोई ज़्यादा सा आज के दिन कोई ऐसा कैंडिडेट है जिसको ये माना जाए कि वो जीत ही जाएगा। नहीं, जननायक जनता पार्टी गरीब किसान मजदूर की पार्टी है, चौधरी देवीलाल जी के असूलों पर चलने वाली पार्टी है। हम कार्डर बेस्ड पार्टी हैं। प्रत्येक गांव, कस्बे, मोहल्ले में हमारे कार्यकर्ताओं की एक बड़ी फौज है जो कभी भी बैरिक में जाकर के सोता नहीं, हर वक्त लड़ाई लड़ने के लिए तैयार रहता है। कोई भी चुनाव आया है उसको हमने मजबूती से लड़ा है। लोकसभा चुनाव को सिर्फ और सिर्फ सिंबॉलिक तौर पर नहीं लड़ेंगे, मजबूती से लड़ेंगे, नंबर जीत करके आएंगे, पार्लियामेंट में हमारा प्रतिनिधि जाएगा, ये मैं बड़े विश्वास से कह रहा हूं।